तो दोस्तों, बीते दो दशकों में चाइना अपने Navy को करीबन तीन गुना आकार में बड़ा कर चुका है। मतलब साल 2000 में चाइना के Navy का जो आकार था 2020 आते आते वो करीबन संख्या में तीन गुना बढ़ चुका है। दोस्तों, ये एक तरीके से चाइना के रैपिड Naval Expansion है और चाइना इसे इसीलिए कर रहा है ताकि साउथ चाइना सी के बाद वो अपना कदम इंडियन ओशन के तरफ़ बढ़ा सके। दोस्तों, चाइना अपने Navy के इस ताकत का इस्तेमाल करके अन्य देश के क्षेत्र के अंदर घुसपैठ करना और इंटरनेशनल ट्रेड रूट को अपने कंट्रोल में लाना चाहता है। पर चाइना के Navy के एक्सपेंशन खाली ऐसे ट्रेड रूट और छोटे मोटे देशों के टेरिटोरियल इंटीग्रिटी के लिए ही खतरा नहीं, बल्कि इंडिया के लिए भी एक बहुत बड़ा खतरा बनते जा रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि चाइना के Naval Expansion भारत के लिए कितना बड़ा खतरा है और भारत को इससे लड़ने के लिए किस तरीके के रणनीति के तहत आगे बढ़ना चाहिए। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, बीते दो दशक में चाइना के तरफ़ से अपने People's Liberation Army Navy को करीबन तीन गुना अधिक बड़ा बनाया गया। फलस्वरूप साल 2020 में चाइना अमेरिका को पीछे छोड़ते हुए दुनिया के सबसे बड़े Navy बन चुका है। ताकत में नहीं तो कम से कम संख्यामूलक रूप में chinese navy अब दुनिया के सबसे बड़े Navy है। दोस्तों, एक्सपर्टों का तो ये भी मानना है कि संख्यामूलक रूप में चाहे जितना भी chinese navy अमेरिका से आगे चला जाए, लेकिन अमेरिकी Navy के पास जिस तरीके के जहाज़ है, खास करके aircraft carrier, destroyer, frigates और सबमरीन, ये सभी के संख्या में अमेरिका अभी भी चाइना से काफ़ी आगे है। चाइना के द्वारा इस तरीके के अचीवमेंट के लिए छोटे छोटे आकार के जहाजों को बनाया गया और अपने बेड़े में मिसाइल बोट के आकार का 100-200 टन के जहाजों को भी शामिल किया गया और उसे काउंट करके चाइना अपने Navy को दुनिया के सबसे बड़े Navy दिखाता है। पर दोस्तों, इन बातों को अगर साइड करके चाइना के रैपिड डेवलपमेंट को देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि चाइना जिस तरीके से तेज गति से बड़े बड़े जहाजों का कंस्ट्रक्शन कर रहा है, इससे आने वाले समय में ये जो chinese navy और अमेरिकी Navy के अंदर गैप है, ये काफ़ी हद तक भर जाएगा। ऊपर से 2019 में कुछ रिपोर्टों में यह भी ज़िक्र किया गया था कि कैसे चाइना अपने अधिक मैन पावर, रिसोर्सेज और रॉ मटेरियल का इस्तेमाल अपने आर्मी, Navy और एयरफोर्स के रैपिड डेवलपमेंट में इस्तेमाल कर रहा है। दोस्तों, चाइना के पास जो मैन पावर है और चाइना का जो बिल्डिंग कैपेसिटी है, वो काफ़ी तेज गति से चाइना के Navy को एक्सपैंड करने में भी मदद कर रहा है। इवन अगर 2021 को ही देखा जाए तो अप्रैल महीने में एक ही दिन chinese navy के द्वारा तीन जहाजों को अपने बेड़े में कमीशन किया गया था। और दोस्तों, ये कोई छोटे मोटे जहाज़ नहीं, बल्कि एक एम्फीबियस असॉल्ट शिप, एक गाइडेड मिसाइल क्रूजर और एक nuclear power ballistic missile submarine था। चाहे दोस्तों एक्सपर्ट की तरफ़ से जितना भी बताया जाए कि चाइना के ये जो Navy का जहाज़ है, एक टेक्नोलॉजिकली अमेरिकी जहाजों से काफ़ी पीछे है, लेकिन अगर संख्यामूलक रूप में भी चाइना ऐसे बड़े जहाजों को अपने बेड़े में शामिल करने में सक्षम होता है तो ये पूरा दुनिया के लिए एक बड़ा खतरा का कारण बन सकता है, क्योंकि चाइना का जो एक्सपेंशन का नीति है, वो कोई नॉर्मल नीति नहीं है, बल्कि पूरा दुनिया को अपने अधीन लाने का नीति है। दोस्तों बेसिकली चाइना ऐसे जहाजों का डेवलपमेंट करके अमेरिका से अपने आप को बराबर करना चाहता है, पर इसके सबसे बड़ा असर इंडिया जैसे देशों के ऊपर पड़ेगा, जो चाइना के करीब में भी है और डेमोक्रेटिक देश होने के साथ साथ चाइना के साथ एक मत नहीं रखता। दोस्तों, चाइना बड़े आकारों के जहाजों का निर्माण करके, खास करके aircraft carrier, cruiser, destroyer और न्यूक्लियर सबमरीनों का निर्माण करके अपने आस।
आसपासवर्ती एरिया में एक तरीके का नेवल डोमिनेंस हासिल करना चाहता है ताकि इस क्षेत्र में जो भी हो, वो चाइना के मर्ज़ी में हो और साथ ही साथ इस क्षेत्र से चाइना अमेरिका को भी दूर रखना चाहता है। पर अगर इंडो पैसिफिक अलायंस, क्वाड जैसे संगठन और हाल ही के AUKUS जैसे संगठनों को देखा जाए तो ये चाइना के ऐसे नेवल डोमिनेंस के खिलाफ सबसे बड़ा हथियार है और ऐसे तीनों संगठन में से दो संगठन में तो भारत प्रत्यक्ष रूप में अमेरिका के एलाई है। इवन भारत के तरफ़ से क्वाड जैसे संगठनों को तो मज़बूत करने के लिए भी भूमिका निभाया जाता है और साथ में क्वाड के एक्सरसाइज के अलावा भारत की तरफ़ से हाल ही में पैसिफिक और साउथ चाइना सी के अंदर अपने जहाजों को भी भेजा जा रहा है। दोस्तों, फ़िलहाल indian navy और chinese navy के स्ट्रेंथ को अगर कंपेयर किया जाए तो चाइना अब अपने आप को इतना बड़ा कर चुका है कि ये indian navy से आकार में भी और ताकत में भी काफ़ी बड़ा बन गया है। इवन चाइना अपने ग्लोबल डोमिनेंस के रास्ते में सबसे पहला कदम इंडियन ओशन की तरफ़ ही बढ़ाएगा और रिपोर्टों के मुताबिक अब चाइना के पास इतना कैपेबिलिटी है कि वो इंडियन ओशन में पहले के मुकाबले में कई गुना अधिक रफ्तार से या फिर कई गुना अधिक ताकत से अपने आप को प्रेजेंट कर सके। इवन चाइना के जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, उसमें भी चाइना इंडियन ओशन के अंदर स्थित कई सारे देशों को अपने कर्ज के जाल में फांस चुका है और चाइना अब इस मौके का फ़ायदा उठा के उन देशों के अंदर अपने Navy और मिलिट्री के बेसिस का भी निर्माण कर रहा है। ऐसे में जो chinese navy के इंडियन ओशन के अंदर प्रेजेंस या फिर कहे तो इंडियन ओशन के अंदर रैपिडली आने का चांसेस है, वो काफ़ी गुना बढ़ जाएगा और अब चाइना सामूहिक रूप में इंडियन ओशन में नहीं बल्कि एक तरीके से देखे तो इस तरीके के बेसिस का इस्तेमाल करके लगभग परमानेंटली इंडियन ओशन के अंदर रह सकेगा। ऊपर से बीआरआई के वजह से chinese navy को इस क्षेत्र में लॉजिस्टिक के लिए भी मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ेगा, जबकि दूसरी तरफ़ खबरों में यह भी बताया जा रहा है कि चाइना के द्वारा अपने जहाजों के बेड़े के ऑपरेशन के लिए कम से कम पंद्रह फ्रंट लाइन रिप्लेनिशमेंट जहाजों का निर्माण किया गया है और डोमेस्टिकली निर्माण किया हुआ वाई ट्वेंटी जैसे एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करके भी चाइना एयरलिफ्ट करके इंडियन ओशन के अंदर स्थित अपने बेसेस तक रिप्लेनिशमेंट के सामानों को भी भेज सकेगा। दोस्तों, पूरा दुनिया में अगर देखा जाए तो कई सारे ऐसे देश जिनके बॉर्डर के कंडीशन भारत से भी भयावह है, उनके द्वारा भी टेक्नोलॉजी को महत्व देते हुए स्थल सेना का संख्या घटाया गया। चाहे वो इसराइल या साउथ कोरिया के जैसे देश हो, इवन चाइना के द्वारा भी हाल ही में थल सेना को घटाने का बात कहा गया। पर अगर भारत के मामले को देखा जाए तो भारत के जो टोटल डिफेंस बजट है, इसका सबसे बड़ा शेयर इंडियन आर्मी को ही जाता है, जबकि अन्य देश टेक्नोलॉजी को महत्व देते हुए अपने एयरफोर्स और Navy को ही सबसे अधिक ताकतवर बना रहा है। और दोस्तों, चाइना के चैलेंज को काउंटर करने के लिए इंडिया के सामने सबसे बेहतरीन ऑप्शन है sea denial strategy. Even Indian Ocean के अंदर भी भारत को इन्हीं स्ट्रेटेजी के तहत आगे बढ़ना चाहिए। इवन दोस्तों, हाल ही के सिचुएशन को भी देखा जाए तो भारत के द्वारा सी कंट्रोल के लिए ऐसे सी डिनायल स्ट्रेटेजी को अपनाते हुए अपने होम वाटर में कई सारे एक्सरसाइजेस भी किया जाता है। पर अगर indian navy के हाल ही के सिचुएशन को देखा जाए तो सी डिनायल के लिए या फिर कहे तो पूरा का पूरा इंडियन ओशन के ऊपर कंट्रोल करने का क्षमता तो है, लेकिन अगर चाइना द्वारा इस क्षेत्र के अंदर अपने कदम को मज़बूत किया जाता है तो ये इंडिया के लिए चिंता का विषय बन सकता है और इवन उस समय कुछ महत्वपूर्ण हथियारों की कमी indian navy का बड़ा परेशानी का भी कारण बन सकता है, जैसे कि सबमरीन और हेलीकॉप्टर जैसे हथियार। और दोस्तों, फ़िलहाल के सिचुएशन में ऐसे कंडीशन से बाहर आने के लिए और चाइना के द्वारा भविष्य के लिए निर्माण किए जाने वाले जहाजों को काउंटर करने के लिए भारत को अभी से ही अपना तैयारी करना पड़ेगा, जिनमें संख्यामूलक रूप में अधिक जहाजों के साथ साथ हैवीली आर्म्ड जहाजों का निर्माण के साथ सस्ता और।
और जल्द से जल्द जहाजों के निर्माण के आइडिया को भी आगे बढ़ाना पड़ेगा। दोस्तों, जिस तरीके से इंडियन ओशन के अंदर बड़े बड़े देशों के जहाज़ एक के बाद एक अपना जमावड़ा बढ़ा रहा है तो ऐसे में भारत के लिए किसी भी महत्वपूर्ण प्रोजेक्टों से बढ़ के इस सिचुएशन में अपने आप को तैयार करना है। इवन अगर इंडियन शिपयार्ड को देखा जाए तो यहाँ पे बड़े बड़े प्रोजेक्टों को रन किया जा रहा है, जबकि चाइना को अगर देखा जाए तो चाइना खाली प्रोजेक्टों को रन नहीं कर रहा है, बल्कि उसके फलस्वरूप कई डजन जहाजों को भी एक के बाद एक अपने बेड़े में कमीशन करता जा रहा है। दोस्तों, अगर इंडियन ओशन को देखा जाए तो ये इंडिया का ही ओशन है और इस क्षेत्र में अगर कोई देश सबसे अधिक इस ओशन के ऊपर इन्फ्लुएंस रखता है तो वो इंडिया है। दोस्तों, इस वजह से जहाँ पे एक तरफ़ इंडियन ओशन के अंदर कम संख्या में जहाज़ होने के बावजूद इंडिया ताकतवर है तो वहीं पे अगर बढ़ता हुआ chinese navy के एक्सपेंशन को काउंटर करने के लिए इंडिया आगे बढ़ता है तो चाइना के हर एक बड़े आकार के जहाज़ जैसे कि डिस्ट्रॉयर नुमा नए बनने वाले जहाजों को काउंटर करने के लिए indian navy के लिए कम से कम एक मिसाइल बोट या फिर कॉर्वेट आकार के जहाज़ को बनाना काफ़ी होगा। मतलब दोस्तों, जिस तरीके से चाइना aircraft carriers और बड़े आकारों के जहाज़ को बना के आगे बढ़ने का प्रयास कर रहा है, उसे काउंटर करने के लिए इंडिया अगर सेम स्केल में बड़े आकार के जहाज़ को निर्माण नहीं भी कर पा रहा है, तब भी इंडिया को छोटे आकार के जहाजों को निर्माण करके एटलीस्ट संख्यामूलक रूप में चाइना के समकक्ष होना पड़ेगा। दूसरी तरफ़ अगर इंडिया के शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री को देखा जाए तो इसमें कई तरीके के खामियाँ हैं, जैसे कि इंडिया के द्वारा कभी भी बड़े मात्रा में जहाजों को निर्माण करने का इरादा नहीं बनाया गया। इवन इंडिया के शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री को ही अगर देख ले तो यहाँ पे प्रोडक्शन रेट काफ़ी स्लो है। इवन इंडिया के सबसे बड़ा या फिर कहे तो इंडिया द्वारा बनाया गया सबसे बड़ा जहाज़ आईएनएस विक्रांत को ही देख ले तो ये कई साल डिले के बाद संपूर्ण हो पाया। इंडिया के अंदर डिफेंस प्रोक्योरमेंट का डिले होना मॉडर्नाइजेशन के रास्ते पे सबसे बड़ा बाधा है और Navy के जो एसेट होते हैं वो काफ़ी बड़े और लंबे समय के बाद ही तैयार होता है बोल के यहाँ पे डिले Navy के लिए सबसे बड़ा घातकता है। इवन अगर देखा जाए तो Navy के बजट भी फ़िलहाल चाइना को काउंटर करने के लिए एक बड़ा इशू बना हुआ है और आप लोग पहले भी सुने होंगे कि कई तरीके के प्रोजेक्टों में बजट का हवाला देते हुए उसे आइदर छोटा स्केल में किया जा रहा है या फिर रद्द किया जा रहा है। जैसे कि हाल ही में Navy के लिए कुछ हेलीकॉप्टरों को खरीदने का बात कहा गया था, पर बाद में खबर यह आया कि इंडिया की तरफ़ से इन हेलीकॉप्टरों को लीज में लिया जा सकता है और इसके पीछे मेन कारण है बजट। दूसरी तरफ़ तीसरे aircraft carriers या फिर कहे तो दूसरे इंडिजीनियस aircraft carriers के कंस्ट्रक्शन का जब सवाल उठता है तब भी बजट का इशू प्रमुख कारण बनता है। कई सारे प्रोजेक्ट तो बजट के वजह से खुल के सामने भी नहीं आ पाया और कई सारे प्रोजेक्ट बजट के वजह से संख्यामूलक रूप में कम हो गया। ऐसे में दोस्तों चाइना को अगर काउंटर करना है तो इंडिया के शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री को भी आधुनिक और बड़ा बनाना पड़ेगा ताकि ये तेज गति से जहाजों के कंस्ट्रक्शन कर सके और साथ ही साथ indian navy के बजट को भी बढ़ाना पड़ेगा ताकि indian navy के आवश्यकताओं के इक्विपमेंटों को बेड़े में जल्द से जल्द शामिल किया जा सके। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।